वेल्कम बैक काईज विंडो टैन में अक्सर कुछ प्रॉब्लम आती है गेम में यह प्रॉब्लम सबसे पहले आपने अपना इंटरनेट ओफ करना है इंटरनेट ओफ फिर आपने उस गेम के सौफ़वेर में जाना है यह उपर क्रैक इसको कॉपी करना है गेम फोल्डर ओपन करना है और यहां वो क्रैक डाउमलोड कर लेना है याद रखें जिस भी गेम पे यह प्रॉब्लम आ रही हो इंटरनेट से पहले उसका क्रैक डाउमलोड करके उस गेम फोल्डर में पेस्ट कर देना है और गेम रन करना है सिंपल सा परसीजर है अक्सर विंडो टैन में यह होता है विंडो सेमन में नहीं होता है देख सकते हैं गेम इस इसमें कोई बड़ी बात नहीं कोई मिश्कुल नहीं है बस यह एक जिस भी गेम पे यह प्रॉब्लम आई उसका क्रैक डाउमलोड करना है थैंक्स वोचिंग मैं वीडियो गाइस